Hello everyone, I am Abhishek Suryavanshi welcomes you all at official YouTube channel of Neurons Classes where we set the impulse of knowledge. So student, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब भी हम board examination में एग्ज़ाम देने जाते हैं तो हम अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ स्टूडेंट्स का एक डाउट रह जाता है कि सर हमने एग्ज़ाम में तो पूरा पेपर किया था, अच्छे से किया था, लेकिन फिर भी हमारे मार्क्स कम आ गए। ठीक है, जितना आप लिख कर आए थे या जितना आपने एक्सपेक्ट किया था उतने मार्क्स आपको नहीं मिल पाते हैं। इसका रीज़न क्या है? और जो टॉपर्स होते हैं, यानी कि कुछ बच्चे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स आ जाते हैं, आखिर वो ऐसा क्या करते हैं? वो भी वही सिलेबस पढ़ते हैं जो आप पढ़ते हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो कमी रह जाती है वो है कि आप क्वेश्चन का आंसर किस तरह से दे रहे हैं, किस तरीके से आप उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं आंसर को, कितने इफेक्टिव वे में आप कम शब्दों में ज़्यादा बात आप कह पा रहे हैं। ठीक है, तो इसी तरह से बहुत से स्टूडेंट्स की ये भी होता है कि भाई जो टॉपर स्टूडेंट हैं आखिर वो कॉपी में कैसे लिखते हैं। तो इसीलिए मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ 2020 के एक टॉपर की Biology की कॉपी, ठीक है, कि उसने किस तरह से क्वेश्चंस का आंसर दिया, कैसे उन्होंने क्वेश्चन को लिखा, ठीक है, और किस वे में कितने वर्ड में उसने आंसर्स को दिया। तो इसमें बहुत सारा पूरा का पूरा पेपर मेरे पास बुकलेट है जिसमें पूरे के पूरे पेपर की कॉपी दी गई है, बट मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ कुछ ही क्वेश्चन बताऊंगा जो कि जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से उसने आंसर देने की कोशिश की है। अभी मैं वीडियो का फर्स्ट पार्ट बना रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लगेगा और अगर आप चाहते हैं कि मैं और भी आपको इसके आगे के पार्ट में एक्सप्लेन करूँ, आज मैं आपसे सिर्फ एक दो नंबर वाले जो क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में डिस्कस करूँगा, वो भी कुछ ही क्वेश्चंस के बारे में, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको पढ़ाने नहीं आया हूँ, मैं सिर्फ आपको एक तरीका बताने आया हूँ कि किस तरह से आंसर्स लिखे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं आपसे एक स्टूडेंट की कॉपी शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, लेटेस्ट CBSE topper sheet है, ठीक है, इसमें हमें सजेशंस भी दिए गए हैं कि क्या-क्या वे थे, कैसे-कैसे आंसर्स लिखे जाते हैं। देखिए पहले एक नंबर वाले क्वेश्चंस की बात हम करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था मेंशन द केमिकल चेंज, ठीक है, that pro insulin undergoes to be able to be able to act as a mature insulin. ठीक है, तो इंसुलिन हमें पता है कि जो इंसुलिन प्रोड्यूस होता है वो किस फॉर्म में होता है, इमेच्योर कंडीशन में वो प्रोड्यूस होता है, जिसमें कि एक, एक जो हमारी चेन है पेप्टाइड्स की वो ऐसी होती है जो कि इसेंशियल नहीं होती है, ठीक है। तो हमें पहले उस चेन को वहाँ से रिमूव करना होता है, फिर उन जो बची हुई चेन है उसको क्या करना होता है, ज्वाइन करना होता है, जिससे कि हमारा जो प्रो इंसुलिन है वो मैच्योर इंसुलिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक नंबर का क्वेश्चन था। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, बहुत शॉर्ट में आंसर लिख देते हैं कि remove the C peptide chain, but अगर आप उसको थोड़ा एक्सप्लेन करके इलेबोरेट करके, ज़्यादा इलेबोरेट नहीं करना है, सिर्फ एक दो लाइन में प्रॉपर वे में आंसर दिया है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, during the maturation of pro insulin, कि प्रो इंसुलिन के मैच्योरेशन के टाइम पे क्या होता है, C peptide chain is removed, कि हम सी सी पेप्टाइड जो चेन है उसको रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो वन मार्क का यहाँ पर क्वेश्चन आपको आंसर पूरा मिल गया है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर आ, ये क्वेश्चन इस बार हमारे एग्जाम में नहीं है, सिलेबस से हट चुका है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, name two disease whose spread can be control by the eradication of Aedes mosquitoes. तो एडीज मॉस्किटो को अगर हम ख़त्म कर देते हैं, हटा देते हैं, तो कौन-कौन सी ऐसी दो डिजीज़ हैं जो कि ख़त्म हो सकती हैं या उन पर हम कंट्रोल ले सकते हैं, ठीक है। तो देखिए चिकनगुनिया और डेंगू, ये दो डिजीज़ ऐसी हैं जो कि एडीज़ मॉस्किटो की वजह से होती हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल प्रॉपर वे में, और देखिए एक चीज़ और, जहाँ पर एग्जाम्पल या नेमिंग की गई है वहाँ पर टॉपर ने अंडरलाइन भी किया है, तो ये अंडरलाइन जो किया गया है इससे हाईलाइट हो रहे हैं पॉइंट्स, तो डायरेक्ट नज़र यहीं पर एग्जामिनर की पहुंचेगी। तो अंडरलाइन करने से क्या हो जाता है कि आप उसको हाईलाइट कर देते हैं। तो chikungunya and dengue can be controlled by eradication of Aedes mosquito, ठीक है। देखो यहाँ पर सजेशन भी दिया गया है कि names of the disease given correctly, name की स्पेलिंग अच्छी करेक्ट दी गई है और अच्छे से स्पेलिंग को यहाँ पर बताया गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, how do cytokinin barriers provide innate immunity in humans, ठीक है। तो ये हमारा जो इम्यूनिटी वाला टॉपिक है वहाँ से क्वेश्चन लिया गया है। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि जो साइटोकाइनिन बैरियर होते हैं वो इन्नेट इम्यूनिटी में कैसे हेल्प करते हैं, ठीक है, या वो कैसे इन्नेट इम्यूनिटी हमें देते हैं। इन्नेट इम्यूनिटी क्या होती है कि जब हमको पता है कि जो इम्यूनिटी हमें बर्थ से मिलती है वो क्या होती है, इन्नेट इम्यूनिटी होती है। तो यहाँ पर लिखा गया है, देखो क्या होता है एक्चुअल में इन्नेट जो, सपोज ये कोई सेल है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है। सपोज ये कोई सेल है, ठीक है, यहाँ पर कोई भी वायरस आया, ठीक है, इस वायरस ने इस सेल को इफेक्ट किया, ठीक है, इस सेल को इफेक्ट किया, तो ये सेल अपने आसपास की जो नेबरिंग सेल हैं उनके लिए क्या करती है, एक केमिकल सिक्रीट करती है, ठीक है। इस केमिकल को हम क्या बोलते हैं, इंटर ठीक है, इंटरफेरॉन बोलते हैं। ये इंटरफेरॉन्स क्या करते हैं, नेबरिंग सेल्स को पहले से ही अवेयर कर देते हैं कि वायरल इन्फेक्शन स्टार्ट हो चुका है and be prepare for your protection. इस तरह से साइटोकाइनिन बैरियर हमारी हेल्प करता है इन्नेट इम्यूनिटी में। तो देखो यहाँ पर इन्होंने लिखा है वायरस इन्फेक्ट सेल्स, ठीक है, इन्फेक्टेड सेल्स, वायरस से इन्फेक्टेड जो सेल्स होती हैं प्रोड्यूस केमिकल्स कॉल्ड इंटरफेरेंस। देखिए यहाँ पर साफ-साफ हाईलाइट कर दिया है कि वायरस से जो इन्फेक्टेड सेल्स हैं वो इंटरफेरॉन्स बनाती हैं और वो क्या करती हैं, नॉर्मल नेबरिंग सेल्स को क्या करती हैं, वायरल इन्फेक्शन से प्रोटेक्शन देती हैं। तो देखो अंडरलाइन करने से डायरेक्ट मेरी जो नज़र है या कोई भी जो बंदा देख रहा है उसकी नज़र सीधे वहीं पर पहुँचती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी यही चीज़ें हैं, ठीक है। आगे मैं एक दो क्वेश्चन आपको और दिखा देता हूँ, ठीक है, जिससे कि आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए हाँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फिर से एक और क्वेश्चन दिया गया है कि हाँ जस्ट अ मिनट, ठीक है, हाँ अभी यहाँ दिखा दिया गया है कि although a prokaryotic cell has, यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे गए थे क्वेश्चन नंबर एट में, तो जो टॉपर हैं उन्होंने क्वेश्चन, अ, और वाला जो आंसर है वो किया है, ठीक है। तो बच्चे एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन भी उतार देते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चन नहीं उतारना है, बस क्वेश्चन का नंबर डालकर उन्होंने आंसर देना स्टार्ट किया। देखो अब ये दो नंबर वाला क्वेश्चन था जिसके लिए आपको दो मार्क्स मिलने वाले हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर अंडरलाइन की गई है, तो मैं बिना पूरा क्वेश्चन पढ़े सिर्फ अंडरलाइंड पोर्शन को ही पढ़कर समझ सकता हूँ कि क्या बताने की कोशिश की गई है। In a prokaryotic cell there is a no definite nucleus. Prokaryotic cell में हम सभी को पता है कि ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, तो डिफाइंड न्यूक्लियस ना होने के बाद भी न्यूक्लियस जो है, अ, जो, अ, वहाँ का जो सेल का क्या है कि जो न्यूक्लियस है, ठीक है, जो डीएनए है वो स्कैटर्ड नहीं होता है। क्यों नहीं स्कैटर होता है कि डीएनए हमारा नेगेटिव चार्ज होता है। कैसा होता है? नेगेटिवली चार्ज होता है डीएनए। और, और जो डीएनए है, जब डीएनए की पैकेजिंग होती है, ठीक है, तो प्रोटीन्स के ऊपर जो कि पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स होते हैं उनके साथ में DNA negative charge DNA positively charge proteins के साथ में जुड़ा रहता है, ठीक है। तो इस वजह से वो पूरी की पूरी सेल में स्कैटर नहीं होता है, ठीक है। तो ये दो नंबर वाला एक क्वेश्चन था, और मैं यहाँ पर, अ, और कोई क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर एक डिफ्रेंशिएट पूछा गया है कि डिफ्रेंशिएट, आई होप आपको दिख रहा होगा, ठीक है, differentiate between parthenocarpy and parthenogenesis, give one example of each. तो यहाँ पे पार्थिनोकार्पी और पार्थिनोजेनेसिस के बीच में एक एग्जाम्पल पूछा गया है। देखो parthenocarpy is the production of fruits without fertilization in plants, यानी बिना फर्टिलाइजेशन के प्लांट्स में फ्रूट बनने का जो प्रोसेस होता है that is called parthenocarpy. Example के लिए बनाना ले सकते हैं। तो देखो सिंपल अंडरलाइन किया हुआ है स्टूडेंट ने, इसीलिए यहाँ पर आपको डायरेक्ट आंसर मिल रहा है। देखिए हाफ मार्क्स ऊपर वाले के लिए मिला है और हाफ मार्क्स नीचे वाले के लिए मिला है। नीचे क्या लिखा है, पार्थिनोजेनेसिस भी वही है बट ये एनिमल में होती है। यहाँ पर क्या लिखा गया है कि parthenogenesis the development of female gamete in animal into a new individual organism without, ये क्या लिखा है इन्होंने, आ, पता नहीं क्या लिखा है, ठीक है, सिंगैमी लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि पार्थिनोजेनेसिस क्या होती है कि भाई जो फीमेल गैमीट है जब वो बिना फर्टिलाइजेशन के नए इंडिविजुअल को डेवलप कर देता है गैमीट बिना फर्टिलाइजेशन के भी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पार्थिनोजेनेसिस बोलते हैं। सिंगैमी का मतलब क्या होता है, fusion of male and female gamete. तो विदाउट सिंगैमी जब, अ, फीमेल गैमीट कोई भी इंडिविजुअल को डेवलप कर रहा है तो दैट इज कॉल्ड पार्थिनोजेनेसिस। यहाँ पे टर्की का एग्जाम्पल लिया गया है और एग्जाम्पल आप इसमें हनी बी का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, ठीक है। अ, ये ब्लर होने लगा है, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। मैं आपको बता दूं कि भाई, अ, यहाँ तक ही हमें देखना था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है और अगर आपको इसमें चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप एक काम कीजिए, मुझे कमेंट सेक्शन में बोलिए, मैं इस वीडियो का दूसरा पार्ट भी बनाऊंगा जिसमें मैं आपको इसका कंप्लीट डिस्कशन बताऊंगा और सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। अभी इस वीडियो में मैंने सिर्फ कुछ ही क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अ, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और कुछ सीखने को मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइएगा, तो मैं इस वीडियो का दूसरा पार्ट भी बनाऊंगा जिसमें मैं डायग्राम बेस्ड और लॉन्ग क्वेश्चंस को कैसे लिखते हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा भी है correct differentiation with examples are given. बच्चे यहाँ पर एग्जाम्पल भी मेंशन किए हुए हैं दोनों ही, अ, डिफरेंशिएशन में, ठीक है। तो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए and, uh, thank you, have a good day.